स्वागत है आपका फ्रीजी की के चैनल पे मेरा नाम है कीरन भाबर आज हम कवर करने वाले हैं भारत का रास्ट है स्वतंतरता आंधुलन ये इसका पार्ट थर्ड है गांधी यूग से रिलेटेड मैं फर्स्ट सेगेंड पार्ट कवर करवा चुकी हूँ जिसमें मैंने अब भारत पूरी तरह से स्वतंतर हो जाता है उस सारे स्टेप्स यहां पर मैंने कवर किये हैं स्टेप बे स्टेप लाइन टो लाइन सारी चीजे में आप लोगों को समझाओंगी वीडियो को लास्ट तक पूरा ज़रूर देखेगा इसका पीडिएफ भी अवेलेबिल है डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा वहां से आप डाउनलोड करके देख सकते हैं टॉपिक बहुत साथे इंपोर्टेंट है इसलिए इसको इसको इसके बिलकल मत कीजिएगा जहां तक आप वीडियो देखते हैं प्लीज पूरा दिखेगा ताकि इससे रिलेट कलर में आपको सब्सक्राइब लिखा हुआ दिख रहा होगा उसको प्रेस एक बार जरूर कर दे और बैल वाले नोटिफिकेशन आइकन पे और प्रेस कर दे ताकि आपको हमारी वीडियो टाइम टाइम पर मिलती रहे चले वीडियो को स्टाट करते हैं थोड़ा सा पीछे आपको संवाइस समझाई हैं ताकि किसी तरह की कोई आपको कन्फिजन ना हो उसके बाद जलेवाल अबाग घत्याकांड व सारी चीज़े मिला कर हमने अब आखरी में जो सेकंड पार्ट हम लिकर आये थे उसमें मैंने आपको बहुत सारी चीज़े पढ़ाई थी जैसे सविनिय अवग्या अनुलन में क्या हुआ था वो सारी चीज़े हमने पढ़ लिते फिर केंद्री कॉंगर्स मंत्री मंडुलों का किस तरह से निर्माण हुआ था पाकिस्तान की मंग किस तरह से उठ रही थी फिर बीच में और क्रिप्स प्रस्ताव जो आखरी था वो दिजाम कर रहे हैं आपके भारत में जो भी अल्पसंक्याक है उनकी भी सुरक्षा के लिए जो भी हम करना चाते हैं वो इस तरह से लालस दे रहे थे भारतियों को ताकि यह अंदुलन को दबा सके क्योंकि यह दृतिय विश्वयुद की जब लड़ाई चल रही थी तब हम दोनों से बहुत जाता परिशान थे ब्रिटिस सरकार तो उसके लिए क्या कर रहे थे यह भारतियों को थोड़ा सा शांत करने की कुशिश में इन्होंने कुछ लालस दिये थे जैसे कि भारतिय सविधान सभा बनाना जिन में ना केबल भारतिय रियासते का हिस्सा होगा बल गांदी जी ने क्या कहा था उस प्रपूजल को गांदी जी का ऐसा कहना था कि यह आगे की तारिक का चेक था जिसका बैंक नस्ट होने वाला था है इस वाक्य में जो लाइन है जिसका बैंक नस्ट होने वाला था यह जवाहर लाल नहरु जी ने जोड़ा था इसका मतलब य कि एक तरह का चेक है ठीक है? जो यह कृप्स मिशन जो आया है भारत में एक तरह का चैक है, जिसमें सिफ यही है कि यह कुछ समय के लिए ही यह चीज़े होंगी और बाद में जरूरी नहीं है कि जो इनोंने कहा है कि हम आपके लिए यह करेंगे वो आगे भी बरकरार रहे है बस यही था कृप्टаюर में कulator है था इस को गांदी जी ने बिल्कुल मना कर दिया था जवाहला नहरू जी ने भी बिलकुल मना कर दिया था कि नही स्मूं को नहीं चाहिए 170 प्लस में आपको MSQS करवाऊंगी तो वहाँ पर हमें किस तरह की कोई भी confusion नहीं होगी देखे इस वीडियो में मैंने और जो उसके 1st second part है उन में मैंने कम से कम पूरा 90% जो syllabus है वो पूरा cover करवा दिया है exam point of view से और जो 10% जो बच भी जाता है वो मैं आपको MSQS के माध्यम से cover करवा देती हूँ ठीक है इसलिए वीडियो को last तक ज़रूर दिखेगा data काफी अच्छा collect किया हुए pdf भी आपको free available करवाया है चलि स्टाट करते हैं इतना मैंने आपको समझाया तो अभी तक आप समझ गया होंगे कि उससे पहले हमने क्या पढ़ा था ठीक है उसके बाद आता है यह भारत छोड़ो आंदोलिन जिसे हमने एक तरह से कहते कि एक आखरी कोशिश होती है गांदी जी द्वारा ठीक है सर याद रखेगा महतपून चीज यही है कि आप यह duration याद रखेगा ताकि आप confusion ना हो सके यार कि पहले क्या हुआ था क्रिप्स प्रस्ता पहले आया था या फिर पहले पाकिसान की मांग हुई थी या फिर क्या हुआ था इस तरह से कोई confusion ना हुआ आप लोगों को ठीक है देखे जो सन है भारत छोड़ा अंदोलिन का उह है 1942 से लेकर 44 AD डग ठीक है अब देखे क्रिप्स मिशन की विफलता है या पर अंसक्सिस्फूल हो गया था इसको भारतियों ने एकसप्ट करने से मना कर दिया था और अंतरास्टी जगत में जापान पर आकरमान का भाय और अनुकूल परिस्तित्यों में गांदी जी ने क्रिप्स मिशन के लोटाते है अंग्रेजों के समक्ष भारत छोड़ने संबंधी विचार रखने आरम कर दी जब ये दृतिय विश्व युद हुआ था तो ये जापान जापान ये जो बिटिस ने जो भी चीज़े जीत रखे थी बहुत सारे देश जीत रखे थे जहां पर इनका आगरमन था प्रिटिस सरकार ने से भारत पर ही नहीं बहुत सारी जगा राज कर रखा था तो उन सबको हरा रहा था कौन जापान सबको हराते हराते आ रहा था और अगर इस समझ में आरिया आपको तो यहां पर क्या हुत है कि अब unityfeel so सही मोगा है कि कृप्स मिशन को वापिस लोटा दिया जाए और अंग्रेजों को साफ कह दिया जाए कि हमारे भारत को आप छोड़ दो क्योंकि जापान का ताकरमन होने ही बाला है भारत के उपर बृटिस ती इसलिए भारतियों से उनका वो नहीं था बस बृटिस से इनको व 1942 में वर्धा में कॉंग्रेस कारे समीती ने भारत छोड़ो आंदलन का प्रस्ताव पारित कर दिया ठीक है गांधी जी ने विचार तो रख दिये थे लेकिन अब इसका प्रस्ताव पारित कब हुआ था 1942 में उसके बाद क्या हुआ एट अगस्त 1942 को मंबई में खामियर टेंट मैदान में अखिल भारती कॉंग्रेस कमिटी की बैठक में इस पर पुनह विचार हुआ गांधी जी ने अपने प्रस्तावों में अंग्रेजों भारत छोड़ों को कहा तथा मांग स्विकार ना करने पर आंदलन की धंकी दी दी उन्होंने कह दिया अंग्रेजों को कि आप अखिल भारती कॉंग्रेस कमिटी की बैठक हुई थी कहा पर मॉंबई में खामियर टैंक मैदान में इन्होंने धंकी दी थी अंग्रेजों को कि हमारे भारत को छोड़ों वरना हम अंदलन कर देंगे उन्हें भारतियों के लिए करो या मरो का अभी यहाँ पर नारा दी दि थे इन्होंने स्वयम खुद जब प्रथम विश्वयूद हुआ था तो इन्होंने खुद भारतियों को कहा था कि तुम अंग्रेजों की सेना में भरती हो जाओ जिस वचे से इन्हें भरती कराने वाला सर्जिंट भी कहा जाता है गांदीजी को और गांदीजी यह आते थे लेकिन दीरे अभी सेयर उन्हें पर आजाते हैं बहुत हैं जाते हैं जistes सिधे अपने लाइन क्यांदी ि में अयुक्तों पर यह मतलब कि महाद्यों के बित्लेम्र नार्शोय फोला सूफ उसकुक्ती जच्छ सब्सक्रीन के लोग्रेजों में घरनने सारों लड़ना ही है और इन अंग्रेजियों को भारत से बाहर निकाल देना है ठीक है अब फिर क्या होता है आगे इनके सनारे से क्या बदला होता है 9 अगस्त 1942 को कॉंग्रेस के सभी प्रमुक नेताओं को ग्रफतार कर लिया जो अधिकतर मुंबई में थे देखे अब इन्होंने नारा तो दे दिया मतलब कि अब क्या होना था कि अगले दिन देखे आठ अगस्त को ये नारा दे दिया गया और 9 अगस्त को इनको ये आंधुलन शुरू कर देना था एक ही रात में क्या हो जाता है जीरो जीरो आर चलाकर अंग्रेजों ने उन सारे नेताओं को गिरिफतार कर लिया जो आंदुलन का बड़ा हिस्सा बन रहे थे नेतित्र कर रहे थे न मतलब सारे वर्गे के लोगों को मान लेता हैं कि कोई मुंबै से कोई डिली से कोई महरास्ट से इन सब का नितत्र अलग-अलग नेता कर रहे थे तो इन सब बड़े बड़े नेताओं को क्या कर दिया? बंदी बना लिआ गया गृफतार कर लिया गया गानी ची को गृफतार नहीं किया गया थे लेकिन नजर बंद कर लिया गया था कि ये कुछ हंगामा ना करे इस तरह से ठीक है करने का इनका यही विचार था क्योंकि इन्हें पता चल गया था कि अब ये अगले दिन आंदोलन करेंगे तो जब कोई आंदोलन का नेतत्र करने वाला बड़ा लीडर होगा नहीं तो सारी लोग घर से बाहर कैसे निकलेंगे उनको मतलब कौन बताएगा क्या आपको क्या नक्स स्टेप करना है इस वज़े से जिरो आर चलाया और रात को ही रातो रात सारे नेताओं को ग्रिफतार कर लिया गया ठीक है देखे फिर क्या होता है सबको ग्रिफतार तो कर लिया गया लेकिन फिर भी ये आंदुलन नहीं रुगा नेताओं की ग्रिफतारी के बाद नेतत्र उन हातों में आया जो अब तक ग्रिफतारी से बचे हुए थे कॉंग्रेस सोशलेट पाटी के नेताओं ने भूमिगत रहे कर आंदुलन चलाने का निरने लिया देखें कॉंग्रेस सोशलेट पाटी है जिसके बारे में अभी थोड़ा समय आपको और आगे बता दूँगी और इसके बारे में हम पढ़ चुके हैं ठीक है कॉंग्रेस सोशलेट पाटी ठीक है ये जगा जगा के प्रांत में बने होए थे तो भूमिगत मतलब कि इनको तो ग्रिफतार नहीं किया गया बड़े-बड़े लोगों को ज़रूर ग्रिफतार कर लिया बड़े-बड़े निताओं को तो ये भूमिगत में रहकर ही कर रहे थे ये सारे निता बता रहे थे कि आपको आंदुलन किस तरह से करना है और क्या क्या करना है स्टेप्स बता रहे थे ठीक है अब देखें साम्यवादियों एवं मुस्लिम लिग ने इस आंदुलन का विरूद कर दिया ठीक है साम्यवादी जो थे और मुस्लिम लिग थे, उन सब ने इसका विरूद कर दिया, ये इन में हिस्सा नहीं ले रहे थे, ठीके ये भी पार्टी है, याद रखेगा, जैसे कॉंग्रेस सोशिलेट पार्टी है, और रास्ट्वे कॉंग्रेस पार्टी है, और सामयवादी हो गया, मुसलिम लिंग हो गया, ठीके, इस तरह से छोटी-छोटी और पार्टी थी, ठीक, तो इन में से ये दो पार्टी थी, एक सामयवादी और एक मुसलिम लिंग, ये सब इ क्या करो साशन करो तो ब्रिटिस सरकार क्या करती थी मुस्लिमों को थोड़ा क्या करती थी उनको अच्छी पोजिशन दे देते थे मतलब उनके लिए कुछ अच्छा कर देते थे और जो बाकी धर्म वाले लोग थे उनको थोड़ा सा टॉर्चर करते थे तो मुस्लिम लिग व बास्ता निकाला था कि जब ये आंदोलन चल रहा था सब आंदोलन कर रहे थे बिटिस सरकार के खिलाफ तो और मुस्लिम लिख क्या कर रहे थे अपना सब को बता रहे थे कि अब हमको पाकिस्तान की मांग रखनी है ठीक है ये अपना दूसरी तरह से आंदोलन चला रहे थे प किया गया अंतिम प्रियास था ठीक है सबसे लास्ट यही था इसमें चात्र किसान एवं मजदूरों ने जम कर हिस्सा लिया ठीक है अभी आपको बता दिया यह सब अलग-अलग वर्ग के लोग अभी इस आंदलन में आकर शामिल हो गए थे गांधी जी ने कहा था चात्र को कि अब आप स्कूल और कॉलेग छोड़ दो तब तक के लिए कि जब तक आप आजाद नहीं हो जाते ठीक है किसानों के लिए भी उनकी ही लेवल के कुछ इंस्ट्रक्शन थे मजदूरों के लिए भी थे और यहां पर सैनिकों ने भी हिस्सा ले रखा था तो सैनिक भाईयों क गांधी जी ने कहा दिया था कि अब आप अभी तक ब्रिटिस सरकार के लिए काम तो कर रहे थे लेकिन उनके काम करना उनके लिए भी लेकिन अब आप हिंदूओं पे गोली नहीं चलाओगे ठीक है ना मुसल्मान पे चलाओगे ना सिख पे ना पार्सी जो भी धर्मे थे उस समय से किसी पर भी आप गोली नहीं चलाओगे ऐसा कह दिया था गांधी जी ने ठीक है मतलब आप किसी भी लोगों के उपर गोली नहीं चलाओगे ना किसी धर्म के उपर ना किसी के उपर ठीक है लगते थे ना मतलब यह सब लोग थे तो ही अपने भारत के ही लेकिन यह काम जादतर किसके लिए कर रहे थे ब्रिटिस सरकार के लिए बाकि देखा जाए तो ब्रिटिस सरकार इतनी जादा नहीं थी इसलिए वह बहुत जादा स्ट्रॉंग थे क्योंकि सैनिक भी उनकी तरफ थे तब गांधी जी ने इन सब को कह दिया कि आप सब भारत के ही हैं और अब भारत के लिए लड़ो उनकी तरफ आप उनका साथ इतना मद्दो ठीक है यह अंदुलन में अभी नोंने इनको अपनी तरफ कर लिया अब भारत छोड़ो आंदुलन के समय ब्रिटेन का जो प्र कहते हैं आजाद हिंद फौज इनमें क्या होता है पहली आजाद हिंद फौज की गठन का श्रेय जाता है कैप्टन मोहन सिंग को ठीक है वन्होंने 1 सितंबर 1942 को आजाद हिंद फौज की पहली डिविजन बनाई थी ठीक जापानी अधिकारियों से सेना के संक्या और इसकी भूमिका के प्रश्णों पर मदभी हो जाने ये कारण यह सफल न हो सकी एक बात रखेगा यहाद देखिए जो आजाद हिंद फौज है यह जो गठन हुआ है इसका और यह जो जापान की जो अधिकारी थे जो आकरमन करने वाले थे कुछ समय में प्रिटिस सरकार के उपर जो भारत में ही थे तो अभी यहाँ पर क्या थोड़ा सा मदभीद हो जाता है जापानी अधिकारी और यह जो आजाद हिंद फौज जो होती है इनके वीच में ठीक है अब क्या होता है टू जुलाइन नाइंटिन फौटी थी को सुभाश्चंद्र बोस ने सिंगापूर प उसको 5 जुलाइन 1943 को भारति स्वतंत्रता लीग एवं अक्टूबर 1943 एडी को आजाद हिंद फौज का अध्यक्ष बना लिया जाता है ठीक है याद रखेगा दो जुलाइको तो इन्होंने यह नारा दे दिया सिंगापूर पहुँचके उसके बाद है ना 5 जुलाइको इन अधिताद जी ने आजाद हिंद सरगार के गठन की घोशना की तथा तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादे दूगा का उद्देश दिया ठीक है अब क्या इन्होंने जो आजाद हिंद सरगार का जो गठन किया था यह इन्होंने अलग से किया था और इनके खुद यह अधिक्षते आजाद हिंद फोजी के अब यहां पर यह कहते हैं कि तुम मुझे खून दो मतलब कि आप बलीदान दो या फिर उनको मारो मैं तुम्हें आजादे दिला दूगा ठीक है इसे तरह से आजादी मिले ही अब करो या मरो गांदी जी क्या चुके थे अब यही करना होगा वना आजादी मिलना बहुत मुश्किल है सुभाचंद्र बोस को बोस की अस्थाई सरकार को जापान जर्मनी इटली चीन आईरलेंड बर्मा एवं फिलिपिन से ने मानेता दे दी थी ठीक है इन्होंने जो सरकार बना रखी थी और इस थाई सरकार उनको यहां सबसे मानेता मिल गई थी ठीक है मतलब कि अब यह थोड़े पाउरफुल हो चुके थे 7 मैं 1945 को दुरतिय विश्वयूद में जर्मनी एवं 6 अगस्त 1945 को हीरोशीमा एवं नागसागी पर अमेरिका दुआरा बम गिराये जाने के कारण 15 अगस्त 1945 तक जापान दोनों ने अपनी पराजे सिवकार कर ली इससे जापान के अधिन सारे प्रदिश बृतिन के अधिका चेतर में आजाते हैं ठीक है अब देखें ये जो दुरतिय विश्वयूद होता है इसमें सबसे महतपून घटना जो होती है याद रखेगा 6 अगस्त 1945 को हीरोशीमा एवं नागसागी पर अमेरिका दुआरा बम गिराये जाने के कारण 15 अगस्त 1945 को जापान दोनों ने बानने कर लिया ठीक है जब दुरतिय विश्वयूद हुआ था और जो भी हिस्सा इन्होंने था इनके जापान के अधीन में वह सब किसके अंडर में आ जाता है ब्रिटेन के अंडर में आ जाता है उसके बात क्या आता है उनकी मृत्यों सुभास चंदर बोजी की मृत्यों कहते हैं कि 18 अगस्त 1945 को आमुसादीब से टोक्यो जाते हुए अचानक हुए हवाई दुरगटना में मानी जाती है इनके मृत्य इस तरह से हुई थी परन्तु इसे अभी तक प्रमानित नहीं माना जाता है ठीक इस चीज़ कोई प्रमानित नहीं मिले हैं लेकिन ऐसा कहा जाता है कि उनकी जो मृत्य हुए थी सुभाशंद्र बोश जी की वो हुई थी 18 अगस्त 1945 को ठीक है आमुसा द्वीब से टोक्यो जाते हुए अचानक हो गई थी हवाई दुरगटना में आजाद हिंद फौज के ग्रिफतार सैनेको एवं अधिकारियों पर अंग्रेज सरकार ने दिल्ली के लाल किले में नवेंबर 95 को मुगद में चला दिये अब देखे आजाद हिंद फौज के जो अध्यक्षति सुवाशन रबूज उनकी ये मृत्ति हो गई दुखत मृत्ति हो गई उसके बात क्या होता है उनके अध्यक्षतों मर जाते हैं तो उसके बात क्या करते हैं ये जो अंग्रेज सरकार होते हैं ये आजाद हिंद युक्त आई एन ए आजाद हिंद फोज के तीन अधिकारी होते हो समय करनल सहेगल करनल डिलो एवं मेजर सहनाजवा पर राजद्रोह का आरोप लगाया जाता है ठीकि ये तीन अधिकारी होते हैं इनके ओपर आरोप लगा दिया जाता है कि आपने राजद्रोग कर दिया है आई एन ने के पधादिकारियों के पक्ष में ये जो भी पधादिकारी जो होते हैं इनके पक्ष में है ना मतलब कि इनको आपने राजद्रोग गोशित क्या है ऐसा अंग्रेज सरकर का कहना था कि इन्होंने राजदरो क्या है तो इनके पक्ष में आप कौन खड़े हो जाते हैं जोहरलाल नहरू, टेबी, संप्रू, एवं एन काटजों ने दलीले दी थी कि नहीं ये राजदरो नहीं है मतलब ये दलील दे रहे थे अपनी तरव से लेकिन फिर भी तीनों को फासी की सजा सुनाई देते हैं ठीक है, मतलब दीखे, अंग्रेजों के खिलाफ जो भी अगर कुछ भी उठा रहा था आवाज तो उनको क्या कर रहे थे, ये राजदरो के आरोब में इनको फासी की सजा दे देते हैं अब इनको फासी हो जाती है तीनों अधिकारियों को जिसे लोगों ने भेंकर विरोध के कारण कारण बाद में बदल दिया इनको फासी की सजा सुनाई गई थी ठीक है, सुरी से यह चीज टल भी जाती है आगे जब सब मिलके भेंगर विरोत करते हैं तो यह बाद में बदल दिया जाता है चले उसके बाद क्या होता है सी आर फॉर्मुला है ना 1944 AD में आता है सी आर फॉर्मुला क्या है जो बाद में अब आगया आया था देश की संप्रदाइक समस्या को सुलजाने के उद्देश से चक्रफर्ती राज गौपालचारी ने 10 जुलाई 1944 को गांधी जी की स्वयकृती से कॉंग्रेस सेवं मुस्लिम लिग के बीच समझोती की एक योजना प्रस्तुत की थी अब देखे यहाँ पर तीन तरकी लड़ाई चल रहे थी जो गांधी जी है ये ब्रिटिस्ट सरकार को हटाना चाहते थे बिल्कुल अंग्रेज जो कहा दिया था भारत चोड़ दो यहाँ पर कॉंग्रेस ये कॉंग्रेस से ही थे जुड़े हुए तो ये Congress और ये सब मिलकर इस British सरकार को खतम करना चाते थे और यहाँ पर दूसी तरफ Muslim League ये क्या चाते थे अपना एक अलग रास्ट्रे मांग कर रहे थे पाकिस्तान की मांग मांग तिनों ने 1940 में ही उठा दी थी और 22 December 1939 को ये मुक्ती दिवस के रूप में भी मनाया करते थे अब क्या होता है गांधी ची यहाँ पर दो लड़ईयों की बीच में उलजे होते हैं गांधी ची ब्रिटिस सरकार से भी और यहाँ जो भारत के ही Muslim थे और ये अलग एक रास्ट्रे शाते थे यहाँ पर इनकी इस चीज में ये फजगे थे तो अब यहाँ पर CR formula बनाया था formula का मतलब यही था कि इनके बीच में समझोता हो जाए तो इसका कौन कर रहा था ये सुलचाने के उद्देश से किस ने ये किया था ये चक्रवती राज गोपालाचारी ने इसको सुलचाने के उद्देश से ये योजना बनाई थे अब उसमें क्या होता है आगे चल के देखे अब जो ये समझोता करना चाहते हैं उसमें चक्रवर्ती राज गोपालाचारी का कहना है कि मुस्लिम लिग भारतिय स्वतंतरता की मांग का समर्थन करे या फिर अस्थाई सरकार के गठन में कॉंग्रेस के साथ सहयोग करे ऐसा इनों ने कह दिया उसके बाद दृतिय वेश्वयूद के खतम होने पर भारत के उत्तर पशिम ठीके उत्तर पशिम हिसा याद रखेगा उत्तर और पशिम वह पूर्वी भागों में इस्तित मुस्लिम बहु अल्प संक्यक ठीके देखे पूर्वी में हिस्सा कौन सा आ जाते ये बांगला देश तरफ और ये उत्तर पशिम ये पंजाब तरफ ठीके वहाँ पर क्या होता है मुस्लिम बहु संक्यक छेत्रों की सेमा के निर्धारन के लिए एक कमिशन नियुक्त किया जाए तथा भारत से उनके संबंद विछेद के प्रश्न का निर्ने किया जाए ठीके अब ये राज जो गोपालाचारी है चक्रवर्ती राज गोपालाचार मुस्लिम लिखके और गांदी जी के सामने के इन चीजों पर विचार किया जाए जैसे कि रुटी विश्वयुद खतम होगा उसके बाद जो उत्तर पशीम और पुर्वी भाग में स्तित है मुस्लिम बहु संक्यक उन छेत्रों की सीमा को निर्धारित कर दिया जाएगा और एक कमिशन निक्त किया जाएगा जिसमें भारत से उनके संबंद विचेद के प्रश्ण का निर्धारिक किया जाएगा ठीक है इस तरह कि इनोंने मांग रग दी मतलब एक समझोते की तहट मतलब कि इनका ये कहना था कि हम अलग से सौरास्ट नहीं बनाएंगे ये जो चक्र लेकिन क्या होता है ये बिलकुल भी नहीं चाहते है मुस्लिम लिग एक तरफ से अड़ जाते हैं इसी चीज़ पर जो मुहमद अली जर्ना है वो अड़ जाते हैं इस चीज़ पर की नहीं हमें थो पाकिस्तान एक अलग ही चाहिए ठीक है क्यों चाहिए वो भी आगे हम लोगों अपने द्रिष्टी कोनों की प्रचार की पूरी स्वत्तंत्रता होगी ठीक है मतलब की जो मत गणना होगी तब सब जो राष्ट नितिक जो धल है उनको अपने द्रिष्टी कोन रखने की पूरी स्वत्तंत्रता मिलेगी ठीक है और इन्होंने एक बात रखी थी उस सम समझोते की व्यवस्ता के जाएगी ठीक है इस तरह की ये बात रख रहे था किसमें CR फॉर्मुले में लेकिन कहा जाता है कि ये भी अंसक्सिस्फूल हो गया था क्यों आ था देखे वीवल योजना आई थी उसके बाद 1945 ED में अब देखे गांधी जी और मुसलिम लिग में इस सारे जमेदारी गांधी जी पर डाल दी ठीक है मितलब कि जो भी हिंसा हुई थी इनका ये कहना था कि ये सब गांधी जी ने करवाया है कहा जाता है कि भारत छोड़ा अंदलन चल रहा था और जब सबको गिर्फतार कर लिया गया तो उस समय करीपें दस हजार के आसपास ल जाते हैं कॉंग्रेस शोचलिस्ट पार्टी ठीक है वो अब क्या कर रहे थे उस समय उसका नेतत्र कर रहे थे तो उस समय इतने सारी लोग मारे गए थे ठीक है तो ब्रिटिस सरकार ने सारे जमेदार किन के सिर पर ढाल दी गांधी जी ने की कि आपकी वज़े से हुआ अप क्रिप्स में योजना की मुख्य शर्ती लगबग क्रिस्प प्रोपोजल जैसी ही थी ठीक है जो क्रिप्स कमिशन आया था उसको तो भीज दिया था वापिस मतलब कि एकसेप्ट किया ही नहीं था गांधी जी ने और जबाहरलाल नहरी जी ने ऐसा कहके कि यहां आगे की ता प्रोपोजल जैसी थी इन में स्वासाशन की मांग और वायवसराय की कार्य कारणे की समीती में मुसल्मानों वह हिंदू की संख्या बराबर करने को कहा गया था ठीक है ठीक है मतलब कि अभी यहां पर इनकी मांग ये रख दी गई थी कि जो स्वासाशन हो रहा था वहाँ पर अभी यहां पर एक जैसे मतलब कि कोई संख्या इनकी कम नहीं होगी बिल्कुल बराबर रख दी जाएगी ठीक हिंदू भी उतने ही रहेंगे और मुसल्मान भी इतन 1945 को शिमला आमंतृत गया देखिए अब बात वहां तो बनी नहीं सी आर फॉर्मुलें बात नहीं बनी तो वेवल योजना मिनों नहीं ये बात रख दे कि जब सोसाशन की मांग और वैवसराय के जो कारे कारणे की जो समीती होती ही वहां पर हिंदूर मुसल्मान की संख्या को एकगर दिया जाएगा ठीक है ये वी जब यहां पर भी बात नहीं बनी तो इन्हों ने सिमला में इनको आमंतृत किया कि अब वहां पर हम आते हैं और वहां पर इसके उपर बात करेंगे ठीक है क्योंकि चाहते नहीं थे उस समय कि पाकिस्तान एक अलग बन जाए तो उस तो यहां पर रहे के अपने अधिकार को सुरक्षित कर सकते हैं, इस तरह की मांगे रखी जा रही थी बीच में, ठीक है, फिर क्या होता है, 25 जुन 1945 से 14 जुलाई 1945 तक शिमला में एक सम्मेलन का आयोजन होता है, जो कि आधुनिक भारत की इतिहास में शिमला कॉंफरेंस के ना मंत्रित किया जाता है, इसमें मुसलिम लिग के मुहमद अली जिन्ना इस बात पर अड़ गए कि केवल मुसलिम लिग ही भारत के समस्त मुसल्मानों का प्रतिनिदित करती है, इस कारण यह सम्मलन असफल रह जाता है, ठीक है, अब दिखें, जो मुहमद अली जिन्ना है, इ इनका ये कहना होता है, अब देखें, यहाँ पर समझोता है कि लिए आते हैं, लेकिन अगर कोई किसी बात पर अड़ जाता है, और इसको कोई final solution नहीं निकलता है, तो वो चीज़े असफल हो जाती हैं, वो सम्मेलन है, मतलब कि अगर यहाँ पर successful नहीं हो पा रहे तो उसको अ इसको कोई नहीं पसंद आई थी, तो इस वज़े से यह सम्मेलन क्या होता है, असफल हो जाता है, देखें किती सारी चीज़ असफल हो गई यहाँ पर, CR formula असफल हो गया है, उसके बाद विवल योजना भी असफल हो गई, ठीक है, फिर उसके बाद क्या होता है, 1945 से 46 AD का न चुनाव होता है, यह देखने के लिए कि अब यहाँ पर कौन जीत देता है, ठीक है, इस चुनाव में सिमित मतादिकार का प्रियोग किया गया था, चुनाव में कॉंग्रेस एवं मुसलिम लिग को जबरजस्त सफलता मिलती है, कॉंग्रेस ने 11 में से 8 प्रांतों में अप यहाँ पर कौन जीत जाता है, कॉंग्रेस जीत जाता है, यहाँ रखेगा, 45 से 46 का जो निरवाचन होता है, यहाँ पर कौन जीता है, कॉंग्रेस जीत देती है, है ना, ठीक है, जो बाद में जो होगा एक निरवाचन, वहाँ पर याद रखेगा, आप कॉंग्रेस हार जात पर करवाती जा रहे हूं ताकि कोई confusion आपको ना हुए कि उसके बाद क्या हो था उसके बाद एक विद्रो हो जाता है वायू सेना और नौसेना का विद्रो यह जब निर्वाचन हो रहा होता है उसी समय ठीक है आजाद हिंद फौज की गतिवीधियों से प्रेरित हो भारती से नाओं में भी हलचल हो जाती है ठीक है जो आजाद हिंद फौज जो गठित किया गया था उसके बाद यहां पर क्या और भी जो सेना हैं थी भारत में उन सब जगा पर भी हलचल हो जाती है कराची में 20 जैनवरी 1946 को वायू सेना की कुछ सेनिकों ने ब्रिटिस सरकार के विर मुख मांग थी कि भारती और कॉंग्रेश सेनिकों में बराबरी का वहवार किया जाये ठीक है क्योंकि जो ब्रिटिस सरकार थी वो भारती को इतना ज़्यादा रिस्पेक्ट नहीं देते थे जितना वो अंग्रेश सेनिकों को देते थे क्योंकि अंग्रेशों का यही माना था कि हम भारतियों पर राज करने के लिए ही आए हैं ठीक है तो इसलिए इनको ट्रेट भी इस तरह से किया जाता था नौ सेना में भी 19 February 1946 को कुछ भारतिय टुकडियों ने विद्रोह कर दिया 5000 सेनिकों ने आजाद हिंद फोज के बिल्ले लगाए उन्हों कि नहीं भी बराबरी कि μαग यहां पर कर दी ठीक है अब किसने बाईउस सेना और नो सेना दुनों ने विद्रोह कर दिया कम से कम दुनों की तरफ से 5000 सेनिकोंने यही मांग रखी कि हमको बराबरी दी जाए ठीक है उसके बाद सरकार का दमन चक्र चलता है इसके उपर अंत्र सरदार वला भाई पटेल की मदस्ता से यह विद्रो समाप्त हो जाता है ठीक है जब विद्रो कर रहे हैं तो सरकार इसका दमन करती है दमन मतलब की दबाना उस चीज़ को जो यह मांग उठा रहे हैं उसको दबा दिया जाए तो यहाँ पर बीच में सरदा वल भाई पटेल जी आते हैं और इनके बीच में मदस्ता कर देते हैं ठीक है मैं अब कुछ बात हो जाते हैं विचार विमश होता है और यह विद्रो वहीं पर समाप्त हो जाता है ठीक है उस लग उसी समय की बात है, जब यहाँ पर निर्वाचन हो रहे थे, और ये जो विद्रो हो रहा था, वाई-सेना, वाई-सेना के विद्रो हो और उसी समय, कैबिनेट मिसन योजना भी हो रहे थी, इसमें क्या था? क्लिमेंट इटली की ब्रिटिश सरकार ने 15th मार्श 1946 को एक घोषना करी जिसमें भारतियों के आत्म निर्मान के अधिकार और सविदान बनाने को मान लिया गया अब यहांपर क्या घोषना हो जाती है कि भारतियों के आत्म निर्ने के अधिकार जो भी है और सवीधान बनाने को मान लिया जाता है सवीधान किनों ने बनाया है कौन है इसके जनमे दाता आपको पता है भीमराव अमिटकर जी उनके बारे में हम अलग से पढ़ लेंगे क्योंकि अभी हम यहाँ पर गांधी युक के बारे में पढ़ रहे हैं इसलिए मैं यहाँ पर गांधी जी के उपर जादा आपको डिटिल में समझा रहे हूं उसके बाद जो भी नेता है लीडर्स है उनके बारे में हम अलग से पढ़ेंगे के करके ताकि और पिच्चर आपको अची तरह से क्लियर हो जाए क्योंकि यहाँ पर तमाम नेता लोग जुड़े होए हैं उसके बाद क्या होता है इस एतिहास से गोशना के बाद ब्रिटिक्स कैबिनेट के तीन सदस्य होते हैं कुन-कुन से होते हैं पैथिक लोरेंस जो अधिक्स होते हैं सर स्टेफोर्ट क्रिप्स और एबी अलेक्सेंडर को भारत में भेज़ दिया जाता है गोशना करते हैं इस चीज़ की भारतियों को आत्म निर्ने के अधिकार और सविदान बनाने का मतलब यह मान लेते हैं कि हाँ आप इस तरह के सविदान बना लीजे तो इसके लिए ये कुछ सदस्कों भेजते हैं अब उसके बाद क्या होता है देखें कैबिनेट मिशन 24 माच 1946 को दिल्ली पहुंसता है एवं 16 मैं 1946 को कैबिनेट मिशन योजना प्रस्तुत किया गया इस योजना में एक ऐसे त्री इस्तरिय सविदान का प्रस्ताव रखा गया जिसमें भारत की राजनितिक एकता को बनाए रखने का प्रियास किया जाता है ठीक है उसके बाद इस योजना में एक सविदान सभा के गठन का भी प्रस्ताव होता है ठीक है सविदान सभा एक अलग से एक सभा होती है उसका गठन का प्रस्ताव भी समें रखा जाता है कैबिनेट मिशन योजना को विभिन राजनितिक दलों ने अपने अपने दिरस्टिकों स अब देखा ठीक है अब ये जो योजना इन्हों नहीं दी थी जिसमें सवीधान सभा का गठन करना था इसको अब जितने भी राजनेतिक दल थे जैसे मुसलिम लिख हो गया कॉंग्रेस के अलग हो गई और और भी अलग-अलग थे उसमें ठीक है तो इन सब ने इस चीज को अ है कि ये जो लेकर आ रहे थे एक सभा का गठन करना चाता थी ठीक है अब इसमें क्या होता है कि कॉंग्रेस ने योजना में इस योजना में बहुत सारे दोश पाली है ठीक है मतब कि ये सहीं नहीं है कहीं ना कहीं इनको ये लगा कॉंग्रेस पार्टी को और दूसरा जो य समझना था कि इसमें पाकिस्तान की मांग की पूरती नहीं हो पाईगी ये जो बनाना चाहते हैं ठीक है जो इस अंगटन बना चाहते हैं गटन करना चाहते हैं सवीधान का सभा का जो गटन करना चाहते हैं उसमें हमको शायद पाकिस्तान नहीं मिलेगा ऐसा मुस्लिम लिग क इसको इस योजना को सुविकार कर लिया होता है ठीके सबसे पहले जो मुसलिम लेगे हैं इन्होंने 6 जुन को इसको सुविकार कर लिया और 25 जुन को किसने कॉंग्रेस पाटी ने इसको सुविकार कर लिया इसके तहद सविधान सबा के गठन के लिए अब चुनाव होना था, ठीक है, सविधान कैसे बनेगा, जब उसका चुनाव होगा, ठीक है, तो 1946 में चुनाव अब कराए जाते हैं, अब दिखें क्या होता है उसके बाद, प्रत्यक्ष कारवाही दिवस, जो बनाया जाता है 16 अगस्त 1946 AD को ठीक है, प्रत्यक्ष कारवाही मुसलिमों को नामसत कराने के अधिकार को मुसलिम लिग ने मानेता नहीं दी, एवं जुलाई के अंत में कैबिनेट मिशन के वक्तित को भी अस्विकार कर लिया जाता है, यहाँ पर भी मदभेद होता है कॉंग्रेस की बीच में और मुसलिम लिग की बीच में, और यहाँ पर इस cabinet mission को भी क्या करते हैं ये असिवकार कर देते हैं कुछ समय बाद मुस्लिब लिग ने अब प्रत्यक्ष कारवाही की घोशना की तथा 16 अगस्त 1946 को प्रत्यक्ष कारवाही दिवस्तर डारेक्ट एक्षन डे निशित किया गया ठीक है क्योंकि एक ही चीज़ पर अड़े सिंद व उत्तर पशिम सिवा प्रांतों में दंगे बढ़क जायते हैं ठीक है उसके बाद क्या होता है दिखे वेवल योजना तथा सिमला का सम्मेलन होता है 14 जुलाई 1945 को वेवल ने एक योजना प्रस्तुत की इस उद्देश से दिखे जो वेवल जो योजना बन रही थी अब हमने आपको बताया थोड़ी दिर पहले हमने पढ़ा कि उस समें और क्या हो रहा था उस समें जब भी नहीं मान रहे थे सियार फॉर्मुला फेल हो गया वेवल योजना भी फेल हो गई तो सिमला सम्मेलन और ये योजना के तहट करवा रहे थे ना उसके बीच में निर सम्मेलन करवाना ही बढ़ जाता है क्या होता है ठीक है 14 जुलन 1945 को वेवल ने एक योजना प्रस्तुत की उसका उदेश 1935 के भारत साशन अधिनियम के अधिन आगे सवेधानिक परिवर्तनों की रूप रेखा प्रस्तुत करना था वेवल ने कॉंग्रिस कार्यकारणी के वायवसराय ने निमनलिक प्रस्ताव भी रख दिये अब देखे इस सम्मेलन में वायवसराय ने निमनलिक प्रस्ताव भी रख दिये जैसे की केंद्र में एक नई कार्यकारणी कार्यकारणी परिसद का गठन होगा कार्यकारणी परिसद में भारती सदिस्तियों को दलों के आधार पर शामिल किया चाहेगा इसमें मुस्लिम एवं स्वन हिंदु कॉंग्रेस बार बार बराबर बराबर होंगी ऐसा यह वाईसराय का कहना था इस व्यवस्ता यह व्यवस्ता अंतरिम होगी जब तक कि भारत का सविधान बन करना तयार हो जाए ठीक है जब तक सविधान नहीं बनेगा तब तक यह सारे चीज़े इसमें होगी एसान का कहना था उसके बाद क्या होता है कॉंग्रेस ने स्वयम को स्वन हिंदु निकाय कही जाने का अपत्ति इन्होंने करी अपत्ति करी कि इसको जो कॉंग्रेस इसको स्वर्ण हिंदु ना कहा जाए क्योंकि यह हर समुधा एकले बनाया था हमने कॉंग्रेस पार्टी बनी ही इसलिए थी कि हर वर्ग की इनसान की बात सुनी जा सके वो मजदूर हो सकता है वो किसान हो सकता है स्कूल का स्टुनेंट हो सकता है सनिक हो सकता है हर वर्ग के इंसान के बात सुनकर किसको बताई जाए ब्रिटिस सरकार को बताई जाए इसलिए कॉंग्रिस का गठन किया गया था कॉंग्रिस ने नहीं सुचा था कि इसको धर्म क्या धर पे चलाया जाए लेकिन मुसलिम link जब बनती है तो उन्होंने सिर्फ मुसल्मान के बारे में सुचा, मुसलिम link को ऐसा लगता है कि ये जो Congress है ये सिर्फ Hindu के बारे में सूचती है, लेकिन Congress बनाई इसलिए गई थी कि हर इन्सान की बात पहुँचाए जाए कहां कॉंग्रेस के लिए ब्रिटिस सरकार के पास इसलिए कॉंग्रेस बनाई गई थी है हमने अच्छी तरह से पढ़ लिया यह जो रास्ट चरण जो हुआ था प्रतम दूरती हमने पढ़ लिया वो मजदूर हो सकते हैं किसान हो सकते कोई भी हो सकते हैं लेकिन मुसलिम लिए सिर्फ मुसलिम ही था तो अब कॉंग्रेस को इसलिए वो क्या कह रहे थे सुवन हिंदू कह रहे थे जो इनको बात विल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही थी कॉंग्रिस ने मुसल्मानों सहीद किसी भी समधाय के सदस्य को मनोनित करने के अधिकार की मांग कर ले थी ठीक है कॉंग्रिस का यह कहना थी कि हमारे यहाँ पर कोई भी समधाय का सदस्य हो सकता है ठीक है ऐसा कुछ भी नहीं है कि हिंदू होगा या मुसलिम होगा उसकी बत क्या होता है लिग ने अपने आपको मुसलमानों का एक मातर परदीनिती बनाया तथा परिसद के सभी मुसलिम सदस्यों के मनोनियन का अधिकार भी इन्होंने मांग लिया ठीक है लेकिन एक सिर्फ मुसलमानों को एकतर किया जा सके ताई इस तरह से इनकी एक अलग ही मांग चल रही थी लिग लिग किसे कहरे है मुसलिम लिग को ही कहरे है मुसलिम लिग ने मुसलमानों से संबंधित मामलों का निर्णाई दो तिहाई बहुमत से करने की मांग कर दी बात है माउंटेन योजना 1947 में ठीक है 3 जून 1947 ठीक है यह 1947 है 1947 को माउंट एबन ने अपनी योजना प्रस्तूत किये होती है ठीक है इसमें ब्रिटिस्ट भारत का विभाजन भारत वा पाक में किया जाना सुखार लिया होता है ठीके बिटिस्ट ये मान लेते हैं कि अब विभाजन ही करना होगा क्योंकि जो मुस्लिम लिग है वो अड़ गये थे पाकिस्तान के लिए ठीके इसलिए इन्होंने भी इस चीज़ को एकसेप्ट कर लिया थे कि अपने एक्चा से चाहे जहां रहे ठीके उसके बाद विभक्त देश के बीच लेंदारियों देंदारियों का समझोता भी होगा राश्ट मंडल के सद्सता से त्याग का अधिकार भी होगा ठीके ये सारे चीज़े थे माॉंट इबन यूजना के तहट अब देखें यहीं से सोतंतरता के किरण नजर आने लगती है वेवल के स्थान पर आए गवर्नर है ना वेवल यूजना हमने पढ़े ली उसके बाद आते हैं ये जनरल गवर्नर जनरल आते हैं माउंट डेवन की योजना को ब्रिटिस अंसर दिन में 5 जुलाई को रखा जाता है जो 18 जुलाई 1947 को भारती राश्ट्रेता अधिनियम के रूप में पारित हो जाता है जिसमें भारत तथा पाक दो स्वतंत्र राज्यों के स्थापना होती ह ठीक है देश भी कह रहे थे और राज्य भी कहा जा रहा था उसमय उसको ब्रिटिस्ट क्राउन के प्रभूत्व की यहाँ पर समाप्ती हो जाती है भारती सचिवपद की समाप्ती आधि बाती भी इसमें हो रहे थी ठीक है मत्त भारत सचिवपद भी यहाँ पर समाप्त कर दिया जा रहा था यह अभी उलेखनिय है कि नए सवीधान बनाने के पहले वर्तमान सवीधान सभाओं ने 1935 एक्ट के आधार पर ही कारे किया ठीक है अब दीखे पाकिस्तान ने लियाकत अली को अपना प्रधान मंत्री बना लिया और जो महवद अली जिलना है उनको इन्हों मांट बेटेन को बना दिया जाता है गवर्नर जनरल ठीक है तो याद रखेगा यह काफी ज़द इंपोर्टेंट है इस लेज को मैंने इस तरह से कर दिया है ताकि आपको यह चीज़ याद रहे मांट बेटेन के बाद चक्रवर्ती राज गवालाचारी भारत की गवर्नर बन जाते हैं 26 जनवरे 1950 को भारत का नवीन सविधान लागू हो जाता है पूछा जाता है कि भारत के स्वतंतर होने के बाद भी कौन होता है हमारे भारत का गवर्नर जनरल तो वो होते हैं मांट बेटेंटि के इस तरह से सवाल भी बन जाते हैं घुआ फिरा के बहुत सवाल पूछ ले जाते हैं फिर पाकिस्तान का जब भारत पाकिस्तान का विभाजन हुआ था तो समय भारत के प्रधान मंतरी कौन बने थे तो थे पंटित जवाहलन नहरू जी बने थे और पाकिस्तान के कौन थे तो वो थे लियाकत अली प्रधान मंतरी और गवर्नर जनरल थे मह वदले जिन्ना अब देखिए उसके बाद क्या होता है भारती सविधान का निर्माण होता है कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार हो जाता है ठीक है यह भी याद रखेगा कि अब उनके बाद माउंट विटेन के बाद आते हैं चक्रवति राच गोपालाचारी भारत के गव पिस जनवरी 1950 को भारत का नविन सविधान लागू हो जाता है और यह किसके अनुसार होता है कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार ही रहता है इसको याद रखेगा अब देखे कुछ इंपोर्टन लाइन है कि अब बाद में क्या होता है गांधी जी कहां चाते हैं गांधी ये बात हर किसी को पसंद नहीं आई बहुत सारे भारतियों को उनका यह सहर्दे आचरन पसंद नहीं आता किस कोई चीज पसंद नहीं आई थी बहुत सारी लोगों को उसके बात क्या होता है तीस जनवरी के शाम को गांधी जी को देनिक प्रातना सवाके में एक योग ने उनको गोली मारकर मौत की निंद सुला दिया, उनके हत्यारे ने कुछ समय बाद आतम समर्पन भी कर दिया, वह नाथोराम गोड से नाम का ब्रामन था, ठीक है, यद रखेगा, ये नाथोराम गोड से नाम का एक ब्रामन था, उसके बाद क्या होता है, पूने का रहने वाला कोड से एक चरम पंती हिंदु वादी अकबार का संपादक था, वह गांधी जी को मुसल्मानों का खुषामदी, ठीक है, किस नाम से पुकरत था, मुसल्मानों का खुषामदी कह कर उनकी निंदा करता था, गांधी जी की मृत्त्यों से चारों और गहरे शोक की लहर भारत भर के राजनेतिक फलक पर उन्हें भाव भिनी श्रद्धांजली दी जाती है ठीक है उसके बाद और भी थे अलबर्ट आइंस्टेन उन सब ने भी उनको श्रद्धांजली दी थी तो यहां तक था पुरा संगश किस तरह थे से गांदीची ने हमारी भारत को आसाथ करवाया वह एटूजड में आपको सारी चीज़े समझा चुके हो ठीक है एटूजड बहुत ही कम ऐसे पॉइंट्स होंगे जो मिस्स किये होंगे ना कि बराबर 90% मैंने कोर्स आपका यहां पर कवर करवा दिया बाकि 10% कुछ भी बच जाता है वो सब मैं आपको कहां MCQs में कवर करवा दोंगी हमारी चैनल को जरू सब्सक्राइब करना भूलना बिल्कुल भी नहीं बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो प्लीस रिक्रस्ट है आप सभी लोग उसे सब्सक्राइब जरू कर लें और इस बैल पर भी और प्रेस कर लें और वीडियो के स्किप बिल्कुल मत कीज़ेगा क्योंकि काफी अच्छा डाटा हम कलट करके आप लोगों कुछ समझाते हैं ताकि आपका एक भी मास गलत ना हो चलिए थैंक्यू